Brain and mental health. आपको या आप जानते हो ऐसे किसी व्यक्ति को मानसिक स्वास्थ्य से संबंधित समस्या, जिसे साइक्राइटिक डिसऑर्डर यानी मनोरोग विकार भी कहा जाता है, ये होने का निदान हुआ हो सकता है। ये वीडियो आपको ये समझने में मदद करेगा कि मस्तिष्क मानसिक स्वास्थ्य में कैसे काम करता है और समस्याओं के कारण मानसिक बीमारियाँ कैसे हो सकती है। मानसिक स्वास्थ्य तनाव को नियंत्रित करने की या उसका सामना करने की और रोजमर्रा की जिंदगी का आनंद लेने की आपकी क्षमता है। इसमें जिस तरह से आप महसूस करते हैं, जिस तरह से आप सोचते हैं, जिस तरह से आप कार्य करते हैं और जिस तरह से आप अन्य लोगों से संबंध बनाते हैं या दूसरों के साथ व्यवहार करते हैं, वो शामिल है। वैज्ञानिक ये अध्ययन कर रहे हैं कि मस्तिष्क के कुछ क्षेत्र मानसिक स्वास्थ्य को कैसे प्रभावित करते हैं। उदाहरण के लिए मस्तिष्क का भय विस्तार, जिसे अमिगडाला यानी मस्तिष्क के आधार तल के पास स्थित कोशिकाओं का एक संग्रह वो कहा जाता है, वो आपको हानिकारक वस्तुओं से बचने और खतरों से बचने में मदद करता है। इसके अलावा अमिगडाला भयानक और तनावपूर्ण घटनाओं के प्रति आपकी प्रतिक्रिया को नियंत्रित करने के लिए प्रीफ्रंटल कॉर्टेक्स यानी ये सेरेब्रल कॉर्टेक्स है जो फ्रंटल लॉब के आगे के हिस्से को आवृत करता है, जिसके साथ काम करता है। प्रीफ्रंटल कॉर्टेक्स आपको निर्णय लेने में, समस्याओं को हल करने में और यादों को याद रखने में भी मदद करता है। ये सिंगुलेट कॉर्टेक्स का आगे का हिस्सा है जो कॉर्पस कैलोसियम के आगे के हिस्से के आसपास स्थित एक कॉलर जैसा दिखाई देता है। आपको कार्यों पर ध्यान केंद्रित करने में और भावनाओं को नियंत्रित करने में मदद करता है। हिप्पोकैम्पस यानी ये मस्तिष्क की एक जटिल संरचना है जो टेम्पोरल लॉब में गहराई से अंतर्स्थापित है। नई यादों को बनाने में और उन्हें संग्रहित करने में मदद करता है। मस्तिष्क की कार्यात्मक इकाइयां न्यूरॉन्स के रूप में जानी जाने वाली वो कोशिकाएँ हैं जिन्हें ब्रेन सेल्स यानी मस्तिष्क की कोशिकाएँ भी कहा जाता है। न्यूरॉन्स इलेक्ट्रिकल इम्पल्सेस यानी द्युत आवेगों के माध्यम से एक दूसरे को संदेश प्रेषित करते हैं। ये इम्पल्स यानी आवेग एक्सॉन यानी अक्षतंतु या तंत्रिका फाइबर जिसके रूप में जाना जाने वाला न्यूरॉन जिसे तंत्रिका कोशिका के एक हिस्से से गुजरते हैं। संदेश को एक न्यूरॉन यानी तंत्रिका कोशिका से दूसरे तक कैसे पहुंचाया जाता है, इस बारे में ये बारीकी से जानकारी लें। एक्सॉन यानी अक्षतंतु यानी तंत्रिका फाइबर जिसके अंत में इम्पल्सेस यानी आवेगों के कारण न्यूरॉन्स ट्रांसमीटरों नामक रासायनिक संदेशों को प्रेषित करते हैं। ये केमिकल मैसेंजर यानी रासायनिक संदेशावाहक एक छोटी सी जगह से गुजरता है जिसे सिनेप्टिक गैप यानी पूर्व और पोस्ट सिनेप्टिक कोशिकाओं के बीच का अंतर कहा जाता है।
और अन्य न्यूरॉन से जुड़ते हैं। ये न्यूरॉन को अपने स्वयं के इम्पल्स यानी आवेगों का उत्पादन करने के लिए प्रेरित करता है। इस तरह इम्पल्सेस यानी आवेग पूरी मस्तिष्क में फैलते हैं। इस प्रक्रिया में उत्पन्न होने वाली समस्याओं के परिणाम स्वरूप मस्तिष्क संबंधी विकार हो सकते हैं, जिन्हें मानसिक बीमारियाँ के रूप में जाना जाता है। मानसिक बीमारी के सभी कारणों को नहीं जाना जा सका है, हालाँकि कई कारक इसमें योगदान दे सकते हैं। इनमें से कुछ कारकों में शामिल है मानसिक बीमारी का पारिवारिक इतिहास होना, जो माता पिता से बच्चे में जीन के माध्यम से पारित किया जा सकता है। जीवन में कोई गंभीर भावनात्मक या तनावपूर्ण घटनाएँ या सिर या मस्तिष्क पर लगी हुई चोट। अन्य कारकों में स्वास्थ्य समस्याएँ जैसे कि हृदय रोग, शरीर में अन्य रसायन जो कि हार्मोन्स के रूप में जाने जाते हैं, उनसे संबंधित समस्याएँ, मादक पदार्थों का व्यसन और लत, मस्तिष्क में केमिकल मैसेंजर यानी रासायनिक संदेशावाहकों का असंतुलन शामिल हो सकता है। जब मस्तिष्क में केमिकल मैसेंजर यानी रासायनिक संदेशावाहक का असंतुलन होता है, तब न्यूरॉन्स यानी तंत्रिका कोशिकाओं को एक दूसरे को संदेश भेजने में कठिनाई हो सकती है। सबसे आम केमिकल मैसेंजर यानी रासायनिक संदेशावाहक ग्लूटामेट है। ये वो संभावना बढ़ाता है कि इम्पल्स यानी आवेग अन्य न्यूरॉन्स में बनेगा। Autism, obsessive compulsive disorder, schizophrenia, Alzheimer का रोग और डिप्रेशन यानी अवसाद जैसी मानसिक बीमारियों वाले लोगों को ग्लूटामेट बनाने या उसका उपयोग करने में कठिनाई हो सकती है। सेरोटोनिन एक दूसरा केमिकल मैसेंजर यानी रासायनिक संदेशावाहक मूड, भूख और नींद को नियंत्रित करने में मदद करता है। उदाहरण के लिए डिप्रेशन यानी अवसाद वाले लोगों में हमेशा सेरोटोनिन पर्याप्त मात्रा में नहीं होता है। डोपामाइन शरीर की गतिविधियों को नियंत्रित करने में मदद करता है और वो आनंद और लत की भावनाओं के साथ जुड़ा हुआ है। डोपामाइन के निम्न स्तर या उसका उपयोग करने की मस्तिष्क की क्षमता के साथ समस्याएँ schizophrenia, attention deficit hyperactivity disorder या एडीएचडी और अन्य विकारों के साथ जुड़ी हुई हो सकती है। यूनाइटेड स्टेट्स में अनुमानित 43.7 मिलियन वयस्क लोगों को किसी प्रकार की मानसिक बीमारी है। अनुसंधान के लिए आधुनिक उपकरण और उन्नत तकनीकें वैज्ञानिकों के लिए मस्तिष्क को समझना और मानसिक बीमारी कैसे होती है, इसे बेहतर तरीके से समझना संभव होगा। यदि आपके मानसिक स्वास्थ्य या आपको सलाह दी गई हो वैसे कोई भी दवाई के बारे में प्रश्न है तो इसके बारे में अपने स्वास्थ्य देखभाल पेशेवर या डॉक्टर से बात करें। आपके स्वास्थ्य देखभाल पेशेवर या डॉक्टर यानी चिकित्सक के द्वारा आपको निर्देश दिया गया हो, उस हिसाब से अपनी दवाइयाँ लेना महत्वपूर्ण है। यदि आप किसी भी दुष्प्रभाव का अनुभव करते हैं तो उनके बारे में उन्हें बताएँ।